हेलो अब्रिवान कैसे सभी सभी आई होप सभाच से होंगे आसे पढ़ाई चला होगा आप लोग का यह कमेंड आ रहा है कि सार आई पेस अरवे प्यों का प्रिजल्ट कब आएगा इसके लिए बहुत सारे लोग कमेंड कर रहे हैं बहुत सारे लोग और होना भी जाइज है क् हमारा जो मैंस का अग्जाम है 29th of September है तो फिर आज होगे आपका 13th of September और 15-16 दिन ही वाकिए 15 दिन हम बहुत सकते हैं 15 दिन ही वाकिए हमारा एक्जाम को कब आएगा रजल्ट देखिए एक चीजी बताओ मेरे कहने से आप फिर किसी का कहने से रजल्ट नहीं आएगा जितन अभी इतना कम नीं नहीं देता है जनरली हाँ चलते हैं होता है क्योंकि मेरा जो अग्जाम होता था 2020 में कोवीड की टाइप मेंस के लिए सब 9 दिन ही दिया था ठीक है 10 दिन हम बोल नहीं सकते कि नौ दिन दिन दिया था आगरे दिन रेजल्ट आया था नो दिन मेंस आपक है मुझे ऐसा लग रहा है कि आज फ्राइड़ है और दो दिन छोटी है भी तो फिर दस ग्यारा दिन तो नहीं देगा आज आने का चांसे 99.9% है मुझे यह लग रहा है ठीक है होफोली आज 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 आ रेजल्ट आप लोग ओरीडम हो रही है देखिए एक चीज बताओ रेजल्ट को लेकर आपका की यूरेशिटी रहेगा की रेजल्ट कब आएगा मेरा प्रिलिम्स होगा नहीं होगा देखिए आपके पास अभी एक्जाम का स्टार्ट हुआ है अगर आप यह रेजल्ट के पीछे पढ़ेंगे और मेंस के लिए प्रिपारशन नहीं करेंगे करेंगे तो फिर आपका नुखसान है अगर आपका माल लीजिए आज भी रेजल्ट नहीं आया दो तीन दीन बात आपको सर्थ 10-11 दिन दिया तो फिर आप उसमें मेंस का मॉक करके पढ़ाई करो जब आएगा देखेंगे अगर यह प्रिलिम्स नहीं हुआ मैंस जब प्रिपारशन करते हैं कोई वेश्ट नहीं जाता है आगे बहुत से अग्जाम से आप उनमें से आपको यह काम आ जाएगा ठीक है ना मेंस के प्रिपारशन हमेशा यह बोलता हूँ अब डे वान से मेंस के प्रिपारशन करिये प्रिलीम्स तो हो ही जाएगा समझे रहे ना तो फिर होपफोली आज हम यह सो सकते हैं कि आज रजट आ जाए क्यूंकि पंदर दिन बागी है दो दिन चूटी है तो देखते हैं क्या होता है ओल दे बेस्ट फॉर यह रजल्स सो टेक के, टाटा, बाँ बाई